चंद्रियान 3 के भौकाल को देखकर रूस ने खोए होश. भारत का बाहुबली चंद्रियान 3 अपनी मन्जिल की और तेजी से आगे बढ़ रहा है. जिसे देख रूस ने अचानक से 50 सालों बाद लांच किया अपना मून मिशन. जिसके कारण इसरो के वैज्ञानिक चंद्रियान 3 को 23 अगस्ट से पहले चांद पर लैंडिंग कराने का फैसला ले रहे हैं. और इस मिशन के हर पड़ाव में चंद्रियान 3 को मिल रही सफलता को देख नासा, चीन और पाकिस्तान बॉकला उठे. इसलिए दुनिया भर में यह चर्चा हो रही थी, कि हो सकता है चंद्रियान 3 के पीछे पीछे नासा और चीन अपना मून मिशन लॉंच कर दें. हालांकि इन बातों में हमने भारत के दोस्त रूस की तरफ ध्यान ही नहीं दिया, लेकिन यूकरेन के साथ, युद्ध की वजह से तूटी हुई कमर के साथ, रेंग रहे रूस ने अपना दबदबा बनाने के लिए भारत से ही पंगा ले लिया. जहां रूस ने अचानक से अपने मून मिशन लूना 25 को चंद्रियान 3 से पहले चांद पर उतारना चाहता है, लेकिन आखिर रूस कैसे इस मिशन को अंजाम तक पहुँचा पाएगा और इसरो का वह कौन सा सपना था, जिसे रूस चूर-चूर करने का मास्टर प्लान बना जानने के लिए वीडियो अंध तक जरूर देख के चंद्रियान 3 के बाद अब रूस भी चांद पर उतरने के लिए बेताब है, रूस के वैज्यानिकों की पूरी कोशिश है कि वह चंद्रियान 3 से पहले ही चांद पर अपने लैंडर को लैंड करवा दें, इसलिए रूस जानने हड़ बड़ी में अपने मून मिशन को 11 अगस्त के दिन ही चांद की तरफ रवाना कर दिया है। अपने लूना 25 को चांद के दक्षणी धुरुफ पर ही उतारने वाला है और वह भी भारत के विक्रम लैंडर से पहले। लेकिन अब सवाल आता है कि आखिर इसरों ने वह कौन सी उपलब्धी हासिल कर ली है कि रूस को अचानक से मिर्ची लग चुकी है। क्या रूस भार में रूस ने चांद के सैंपल कलेक्ट करने के लिए अपने लूना 24 मिशन को भेजा था। जिसकी चांद से धर्ती पर वापसी होने के बाद से रूस ने ऑफिशिली अपने मून मिशन पर ताला लगा दिया था। लेकिन अब 47 साल के बाद रूस अचानक से जाग उठा चंद्रियान 3 को पीछे चोड़ने के लिए वह अपने मिशन को चांद पर डार्क साइड भेज रहा है। चंद्रियान 3 मिशन की तरह प्रिथवी और चांद की कक्षा में गोल-गोल घुमा कर नहीं भेज रहा। इसी वजह से प्रिथवी से चांद तक जाने की उसकी टाइ 25 सिर्फ 4 लाख किलोमीटर का सफर तय करके ही चांद की सतह पर पहुँच जाएगा। साथियों मून मिशन की शुरुआत से ही अमेरिका और रूस अपने अंतरिक्ष यानों को सूपर पावरफुल रॉकेट पर सबार करके जल्द से जल्द चांद पर पहुँचाने में यक ना रहा है। जिसमें भले ही समय ज्यादा लगे लेकिन यह तरीका काफी किफायती और सुरक्षित है। इसलिए जहां चंद्रियान 3 के सफल होने के चांसे 100% है वहीं रूस के लूना 25 मिशन की सफलता के सिर्फ 50% है। चांद से लूना 25 मिशन के शेडियूल की बात करें त ना रहन से 11 अगस्त के दिन लौंच कर चुका है। और करीब 5 दिन के बाद 16 अगस्त के दिन यह अंतरिक्ष यान चांद की कक्षा में पहुँच चुका है। जिसके बाद 4–5 दिन तक चांद की कक्षा में चक्कर लगाएगा और लैंडिंग के लिए तय की गई तीन जगह में से किसी एक जगह पर लैंड करेगा। रूस के लुना 25 की लैंडिंग डेटे कीस या 22 अगस्त की बताई जा रही है। क्योंकि चंद्रियान तीन की लैंडिंग से एक या दो दिन पहले होगी, यानि कि अगर रशिया का ये मिशन सफल हो जाता है, तो भारत की जगह रूस दुनिया का पहला देश बन जाएगा, जिसने चांद के दक्षणी धुरुव पर सबसे पहले कदम रखा है। साथियों रूस ने इसरो के चंद्रियान दो मिशन के दोरान भी टांग अड़ाने की कोशिश की थी, हालांकि वो अपने यान को लॉंच नहीं कर पाया था, लेकिन अब एक बार फिर इसने वही हरकत को दोहरा दिया है, और भारत के पीठ पीछे चुरा भोखने की कोशिश की है, रूस के प्रेसिडेंट पुतीन की यह हरकत देख कर, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी काफी हताश हो गए है, और इसरो भविश्य में रसिया के साथ कभी भी स्पेस कॉलिबरेशन नहीं करने वाला है, दोस्तों अपनी इस हरकत को लेकर बयान देते हुए रूसी अ जानकारी मिल सके और अपने भरोसे मंद चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकन को आल पर सिलेक्ट करना बिलकुल न भूलें, मिलते हैं किसी और नॉलजेबल वीडियो के साथ, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद.